नमस्कार, आप देख रहे हैं Sansad Television का विशेष कार्यक्रम नेशनल इवेंट्स और मैं हूं आपके साथ Ramveer Shresth. देश आज राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर उन्हें याद कर रहा है। इस दिन को शहीद दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इस मौके पर विशेष कार्यक्रम राजघाट में बापू की समाधि पर हुआ। ये कार्यक्रम जहां राष्ट्रपति droupadimurmu ने पुष्पांजलि अर्पित की। उपराष्ट्रपति jagdeepdhankhar ने राजघाट जाकर बापू की समाधि पर पुष्प अर्पित किए। प्रधानमंत्री narendramodi ने महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि दी। इससे पहले प्रधानमंत्री ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर लिखा कि मैं पूज्य बापू को उनकी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। मैं उन सभी को भी श्रद्धांजलि देता हूं जो हमारे देश के लिए शहीद हुए हैं। उनका बलिदान हमें लोगों की सेवा करने और हमारे राष्ट्र के लिए उनके सपने को पूरा करने की प्रेरणा देता है। राजघाट पर एक सर्वधर्म प्रार्थना सभा का भी आयोजन किया गया, जिसमें महात्मा गांधी के प्रिय भजन गाए गए। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की 1948 में आज ही के दिन नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। उनकी पुण्यतिथि को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। Lok Sabha अध्यक्ष ombirla ने भी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर उन्हें याद किया है। Lok Sabha अध्यक्ष ने अपने संदेश में कहा है कि शोषण और अत्याचार के तमस से घिरे विश्व में उनके विचारों ने करुणा, प्रेम और सहिष्णुता का प्रकाश दिया। उन्होंने अंतिम व्यक्ति को साथ लेकर बड़े लक्ष्य की ओर बढ़ने का संदेश दिया। उनके आदर्श युगों युगों तक मानवता को प्रेरित करेंगे। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर गांधी स्मृति में भी विशेष प्रार्थना सभा का आयोजन किया गया। उपराष्ट्रपति jagdeepdhankhar ने महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर उन्हें पुष्पांजलि अर्पित की। प्रधानमंत्री narendramodi ने भी महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर गांधी स्मृति में उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। इस मौके पर विशेष प्रार्थना सभा का आयोजन हुआ, जहां बड़ी तादाद में लोग शामिल हुए।
राष्ट्रपति droupadimurmu ने आज गणतंत्र दिवस परेड और बीटिंग रिट्रीट समारोह में भाग लेने वाले त्रिसेवा बैंड टुकड़ियों के कर्मियों से मुलाकात की। विजय चौक पर हर साल गणतंत्र दिवस के तीसरे दिन बीटिंग रिट्रीट का आयोजन किया जाता है। ये आयोजन तीनों सेनाओं के एक साथ मिलकर सामूहिक बैंड वादन से शुरू होता है, जो लोकप्रिय मार्चिंग धुनें बजाते हैं। तीनों सेनाओं के जवान मार्च पास्ट करते हुए सुरीली धुन की तान छेड़ते हैं तो हर कोई देखता रह जाता है। राष्ट्रपति droupadimurmu ने सतनाम सिंह संधू को Rajyasabha के सदस्य के तौर पर नामित किया है। किसान के बेटे सतनाम सिंह संधू देश के प्रमुख शिक्षाविदों में से एक हैं। उपराष्ट्रपति और Rajyasabha सभापति jagdeepdhankhar ने सदस्यता हासिल करने पर सतनाम सिंह संधू को बधाई दी है। उपराष्ट्रपति ने अपने संदेश में कहा कि सामुदायिक सेवा में उनका समृद्ध कार्य और शिक्षा, इनोवेशन और सीखने के प्रति उनका जुनून Rajyasabha के लिए ताकत का बड़ा स्रोत होगा। प्रधानमंत्री narendramodi ने भी सतनाम सिंह संधू को Rajyasabha के लिए मनोनीत किए जाने पर खुशी जताई है। एक्स पर दी गई एक पोस्ट में प्रधानमंत्री ने कहा कि सतनाम ने, सतनाम सिंह ने खुद को एक प्रसिद्ध शिक्षाविद और सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में प्रतिष्ठित किया है, जो विभिन्न तरीकों से मैदानी स्तर पर लोगों की सेवा कर रहे हैं। उन्होंने सदैव राष्ट्रीय एकता को आगे बढ़ाने के लिए बड़े पैमाने पर काम किया है। इसके अलावा उन्होंने विदेशों में बसे भारतीय समुदाय के साथ भी सहयोग किया है। सतनाम सिंह संधू ने 2001 में मोहाली में चंडीगढ़ ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की नींव रखी थी। इसके बाद उन्होंने 2012 में चंडीगढ़ विश्वविद्यालय का गठन किया। प्रारंभिक जीवन में कठिनाइयों का सामना करने के कारण चंडीगढ़ विश्वविद्यालय के चांसलर संधू गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त करने के लिए लाखों छात्रों को वित्तीय मदद देते हैं। वो अपने दो गैर सरकारी संगठनों इंडियन माइनॉरिटीज फाउंडेशन और न्यू इंडिया डेवलपमेंट फाउंडेशन के माध्यम से स्वास्थ्य और कल्याण में सुधार और सांप्रदायिक सद्भाव को आगे बढ़ाने के लिए बड़े पैमाने पर सामुदायिक प्रयासों में सक्रिय रूप से शामिल हैं। फिलहाल हमारे कार्यक्रम नेशनल इवेंट्स में इतना ही। आप देखते रहिए Sansad TV. नमस्कार।